अमित भाई, ईवीएम टैंपरिंग और Electoral Bonds को जो एक्सटॉर्शन बॉन्ड्स कहा जा रहा है, इस दो क्रिटिसिज्म को आप किस तरह देखते हैं?
देखिए, इनकी पार्टी ने बॉन्ड कितना लिया है तो वो भी एक्सटोर्शन है क्या? जहां जहां उनकी राज्य सरकार थी वहां से उनको बॉन्ड के माध्यम से डोनेशन मिले। एक बार राहुल गांधी देश की जनता को बोले कि हाँ, हम भी एक्सटोर्शन करते हैं और सांसदों के अनुपात में हमसे ज्यादा डोनेशन उनको मिला है। अगर सांसदों के अनुपात में ये मिले हुए डोनेशन को करें तो कांग्रेस को 9000 करोड़ मिला है, भाजपा को 6600 करोड़ मिला है। तो ये गलत बातें हैं, क्योंकि कोई मुद्दा नहीं है, हम पर कोई करप्शन का आरोप नहीं। 23 साल से मोदी जी पर चवन्नी के करप्शन का आरोप नहीं लगा है। इसलिए एक इल्यूजन, एक भ्रांति खड़ी करना चाहते हैं कि जिससे ये जनता में एक प्रकार से भ्रांति खड़ी हो, सफल नहीं होंगे।